हेलो फ्रेंट्स जिसा कि आप सब जानते हैं कि मिलखा सिंग 1906 और पीटी उशा 1904 से में ओलम्पिक मेडल से चुक गए थे लेकिन 1901 और पीटी उलम्पिक में भारत के नॉर्मन गिल्बर्ट प्रिचर्ड ने एटलेट्स में दो सिल्वर मेडल प्राप्त कर भारत का नाम रोशन किया था उनका जन्म 23 जून 1887 में कलकत्ता भारत में हुआ था प्रिचर्ड उलम्पिक में भाग लेने वाले पहले भारतिय थे और तो और वह पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने एशाई देश का प्रतिनिधित्व करते हुए मेडल जिता था पेरिश ओलम्पिक 1900 में प्रिचर्ड ने पाँच ओलम्पिक प्रतियोगिताओं में भाग लिया था जिसमें मेंस 200 मिटर 110 मिटर हर्डल में वो फाइनल में पहुचे थे जिसमें उन्होंने मेंस 200 मिटर 22.08 सेकंड और 200 मिटर हर्डल 25.04 सेकंड में कम्प्लीट करके भारत के लिए दो सिल्वर पदक हसिल किये और पूरे विश्व में भारत का नाम रोशन किया इसके अलावा नॉर्मन पिचट पहले एसे खिलाड़ी थे जुन्होंने 1800 सिंत्याणू में भारती एतियास में सेंट जेवियर वर्षे सोव बाजार के फुटबॉल मेच में हैट्रिक दर्ज की थी उन्होंने 1800 चुर्यानू से 1900 तक लगातार साथ वर्षों के लिए बंगाल सोगच स्प्रिंट रेज भी जीती उन्होंने 440 गच और 120 गच हडल रेज भी जीती 1900 से 1902 तक भारतिय फुटबॉल एसोसियेशन के सचीव पत के रूप अपनी सेवाय प्रदान की नॉर्मन प्रिचर्ड एक विवादास्पत ओलंपियन एथलेट थे क्योंकि यह विवाद उठार था कि वह भारत का प्रतिनी दिद्व कर रहे थे या ब्रिटेंड क्योंकि ब्रिटेंड ने दावा किया था कि वह मेडल उनकी जोली में आना चाहिए क्योंकि जून 1900 में वह बंगाल प्रेसिडेंशी एथलेट क्लब के सदस्य के रूप में लंदन एथलेट क्लब में चुने गए थे 1900 ओलंपिक में ब्रिटेश टीम का सिलेक्शन एएएए चेंपियनशिप के आधार पर हुआ था जिसमें प्रिचर्ड ने 120 गज हर्डल रेस सेकंड पोजिशन बर खत्म की थी और ओलंपिक के लिए सिलेक हो रूकी प्रिचर्ड बंगाल प्रेसिडेंसी कलब के सदस्य थे इसलिए इंटरनेशनल ओलंपिक कमिटी ने यह निशकर्ष निकाला था कि वह इंडिया का ही प्रतिनित्व कर रहे थे और दोनों मेडल इंडिया के खाते में गये इसी तरह नौर्मन प्रिचर्ड पहले भार अवरीका चले गए और उन्होंने अपना नाम बदल कर नौर्मन ट्रेवर रखा उन्होंने उनके जीवन में 26 नाटक और 27 मूवीज में अभिनाई किया 31 ओक्टोंबर 1929 को ब्रेंड मेलेडी नाम की बिमारी से उनकी मत्ति हो गई नौर्मन प्रिचर्ड पहले एसे भारती ओलम्पिक सुपरस्टार थे जुनोंना ओलम्पिक पदक हासिल किया था ओके फ्रेंड्स तो आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड कमेंट जरूर करें और एसे ही मोर इंट्रेस्टिंग फेक्ट जानने के लिए हमें सब्स्राइब करना ना भूले